जब आपको किसी पर्सन के बारे में जानना हो, किसी व्यक्ति के बारे में जानना हो, अगर आप स्टूडेंट हो और आपको अपने क्लासमेट्स के बारे में जानना हो तो आप क्या करोगे? सबसे सिंपल तरीका है कि आप उनके पास जाओगे, उनसे बात करोगे और उनके बारे में जो जो जानना है आप क्वेश्चन करोगे और उसका आंसर आप उनसे लोगे। इसी तरह से अगर आपको अपने टीचर के बारे में जानना हो तो आप अपने टीचर के पास जाओगे, उनसे बात करोगे और उनके बारे में जो जो जानना है आप उनसे क्वेश्चन करोगे। और अगर आप एक टीचर हो और अपने स्टूडेंट के बारे में जानना हो तो आप स्टूडेंट को बुलाकर उनसे बात करोगे और उनके बारे में जो जो जानना है आप उनसे क्वेश्चन करोगे। तो किसी के बारे में जानने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप उससे जाकर बात करो। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि हम सीधे डायरेक्ट जाकर बात नहीं करते, तो बात नहीं करते तो इंफॉर्मेशन हम कैसे कलेक्ट करें? तो इसका एक और तरीका है कि आप उन लोगों को देखो, आप उनकी एक्टिविटी को देखो कि वो क्या कर रहे हैं, कैसे उठ रहे हैं, कैसे बैठ रहे हैं, कैसे दूसरे लोगों के साथ बिहेव कर रहे हैं। तो मतलब क्या है कि देखकर। तो आज के इस वीडियो में हम इसी देखकर, ये देखकर क्या है, ऑब्जर्वेशन। तो आज की इस वीडियो में Teaching of Social Science में हम जिस मेथड की बात करने जा रहे हैं, Observation Method, अवलोकन विधि। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अवलोकन विधि या Observation Method क्या है और Teaching of Social Science में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले अगर हम ऑब्जर्वेशन की बात करें, अवलोकन की बात करें, observation means to see with eyes, की आँखों से देखना और किसी भी चीज को सिर्फ देखना नहीं, देखकर उसके बारे में सोचना, समझना। अगर आप मान लो किसी चिड़िया को देख रहे हो तो ये मत देखो सिर्फ चिड़िया है, आप उसके बारे में बहुत सारी चीजें ध्यान दे सकते हो कि चिड़िया है, ये किस प्रजाति की चिड़िया है, कितनी ऊपर तक उड़ सकती है, साइज क्या है, छोटा है, बड़ा है, क्या खाती है, घोंसले में रहती है कि नहीं रहती। तो ऐसे उसके बारे में बहुत सारी चीजें सोच सकते हो, समझ सकते हो। तो ऑब्जर्वेशन का मतलब सिर्फ देखना नहीं होता, देखो और चीजों के बारे में सोचो, समझो, जानो। Observation is a method of social science which is based on direct observation of the subject matter. कि अवलोकन सामाजिक विज्ञान की एक ऐसी विधि है जो विषय वस्तु के प्रत्यक्ष दर्शन पर आधारित है। डायरेक्ट एक्सपीरियंस, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन का मतलब है जिस, जिस इंसान के बारे में आप जानना चाहते हो आप उस इंसान को देखो। अगर मान लो उसको देखो, उसकी एक्टिविटीज को देखो, क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, कैसे उठ रहा है, कैसे बैठ रहा है। अगर आप एक टीचर हो, आपको अपने बच्चों के बारे में जानना हो, आप जिस क्लास में पढ़ा रहे हो उस, उन बच्चों के बारे में जानना हो तो आप उनको देखो क्लास में किस तरह से बच्चे बिहेव कर रहे हैं, क्लास के बाहर किस तरह से बिहेव कर रहे हैं, ग्राउंड में उनकी क्या क्या एक्टिविटीज है, किस तरह से दूसरों से बातें करते हैं। तो आप देख कर भी आप दूसरों के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो, उनके बारे में जान सकते हो, समझ सकते हो। तो इसलिए हम क्या कह रहे हैं ऑब्जर्वेशन को कि ऑब्जर्वेशन में क्या है, आपको एक डायरेक्ट एक्सपीरियंस मिल रहा है, प्रत्यक्ष अनुभव मिल रहा है, क्योंकि जो भी चीज है आप उसको अपनी आँखों से देख रहे हो, उनकी एक्टिविटीज को देख रहे हो, तो इससे क्या है, आपको डायरेक्ट एक्सपीरियंस मिल रहा है।
Observers go to the place of incident and get information by seeing those incident with their own eyes. कि इसमें क्या है जी कि जो अवलोकन करता है, जो घटना स्थल है वहाँ पर जाकर अपनी आँखों से उन घटनाओं को देखकर जानकारी प्राप्त करता है। अक्सर आपने देखा होगा टीवी पे बहुत सारी न्यूज एजेंसीज हैं, आज तक है, जी न्यूज है, स्टार न्यूज है, इस तरह से बहुत सारी आपको न्यूज जो चैनल देखने को मिलते हैं और उनके जो रिपोर्टर होते हैं, कहीं पे भी कुछ इंसिडेंट होता है तो क्या करते हैं, वहाँ पे सीधा डायरेक्ट जाते हैं और डायरेक्ट जाकर चीजों को देखते हैं, जानते हैं और फिर क्या करते हैं, फिर आकर अपने चैनल पर और आम लोगों को, पब्लिक को बताते हैं कि एक्चुअल में हुआ क्या था। तो डायरेक्ट वहाँ पे जा रहे हैं, देख रहे हैं, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं। इसी तरीके से आप एक सोशल साइंस के टीचर हो तो आप क्या कर सकते हो, आप कई बार बच्चों को विजिट पे ले जाते हो, जो हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है तो वहाँ पे भी ले जाते हो, और बच्चा क्या करता है, अलग-अलग जो मॉन्यूमेंट है, चाहे कुतुब मीनार है, लाल किला है, तो अलग-अलग जग-, जगह पे जाके चीजों को देखते हैं, जानते हैं। तो उससे क्या होता है, डायरेक्ट एक्सपीरियंस होता है। और कई बार हम दूसरों के मुँह से जो सुनते हैं उसकी अपेक्षा जब हम अपनी आँखों से खुद देखते हैं तो हमें चीजें जल-, जल्दी से हमें पता चलती हैं और इसके बारे में जो भी नॉलेज हमें मिलती है हमारी मेमोरी में लंबे टाइम तक रहती है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन की, अवलोकन विधि के प्रकार। तो कौन-कौन से इसके प्रकार हैं? तो सबसे पहले हम बात करते हैं नियंत्रित अवलोकन, कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन की। तो कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन क्या है? तो देखिए नाम में ही क्या आ रहा है, कंट्रोल्ड। कंट्रोल्ड का मतलब है कि एक इस तरह का कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट हो जहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस हो। तो ऐसी जगह कौन सी हो सकती है? अगर हम स्कूल की बात करें तो क्लासरूम, ठीक है। तो क्लासरूम में जहाँ पे एक फिक्स प्लेस हो और वहाँ पे बच्चे हैं, टीचर पढ़ा रहा है, बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो ऑब्जर्वेशन है, आप इस एनवायरनमेंट में जाके आप ऑब्जर्वेशन जब करेंगे तो इसको हम क्या कहते हैं, कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन। जब आप टीचिंग प्रैक्टिस में आप, अ, जाएँगे स्कूल में और आप जब पढ़ा रहे होंगे क्लास में और आपकी जो टीचर हैं वो आपको आकर देखेंगे, ठीक है, आप किस तरह से पढ़ा रहे हैं, किस तरह से आप क्लास में एक्टिविटीज करा रहे हैं, बच्चों को समझा रहे हैं, तो इस तरह का जो ऑब्जर्वेशन है जो एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में होता है, क्लासरूम के अंदर होता है, तो इस तरह के ऑब्जर्वेशन को क्या कहते हैं, कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन की टीचर किस तरह से पढ़ा रहा है, बच्चे किस तरह से पढ़ रहे हैं। लेकिन सेम इसका अपोजिट अनकंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन, जहाँ पे किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई बाउंड्री नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है, मतलब बच्चा है यहाँ पे आप आ, किस तरह से ग्राउंड में खेल रहा है, जो भी एक्टिविटी कर रहा है, अपना नॉर्मल रूटीन जो कर रहा है, आप उसको उसी तरह से आप उसको ऑब्जर्व करेंगे। तो इस तरह के जो ऑब्जर्वेशन है इसको हम कहते हैं अनकंट्रोल्ड, अनियंत्रित। फिर तीसरा आता है सहभागी अवलोकन, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। यहाँ पे क्या है, आप बच्चों के ग्रुप में, आप बच्चों के साथ जाकर जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हो और पार्टिसिपेट करने के साथ साथ आप बच्चों को देख रहे हो, उनके बारे में जान रहे हो, तो यहाँ पे आपका पार्टिसिपेशन उनके साथ हो रहा है, तो इसको हम क्या कहते हैं, सहभागी अवलोकन या पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। और उसके बाद फिर इसका अपोजिट नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन की मतलब क्या है कि आप अब उस ग्रुप में नहीं गए, बल्कि दूर से जो भी वो ग्रुप एक्टिविटी कर रहा है, आप उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, बल्कि दूर से ही उनको देख रहे हो। तो इस तरह का जो ऑब्जर्वेशन है, उसको कहते हैं असहभागी नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन अब सहभागी अवलोकन पार्टिसिपेंट और नॉन पार्टिसिपेंट दोनों को मिलाकर एक जो नया जो इसका प्रकार बना, अर्ध सहभागी क्वासी पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन यहाँ पे क्या है कि आप ग्रुप में भी जाकर पार्टिसिपेट भी करते हो और आप बाहर से देखते भी हो तो दोनों काम आप साथ साथ कर रहे हो। और लास्ट में है सामूहिक अवलोकन कलेक्टिव ऑब्जर्वेशन जहाँ पर एक से ज़्यादा एक्सपर्ट एक से ज़्यादा टीचर आपके साथ और लोग हो सकते हैं, सब मिलकर चीज़ों को देखते हो, बच्चों को देख रहे हो, उनके ग्रुप को देख रहे हो और आप अपने अपने हिसाब से चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हो, ठीक है? तो इस तरह का जो अवलोकन होता है उसे हम क्या कहते हैं? कलेक्टिव ऑब्जर्वेशन कई बार आपने देखा होगा ना, जैसे सूर्य ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण होता है, एक ही साथ तो उसको हज़ारों लाखों लोग देखते हैं। ठीक है? तो इस तरह का जो ऑब्जर्वेशन है कलेक्टिव ऑब्जर्वेशन है, सामूहिक अवलोकन है, जहाँ पर एक से ज़्यादा एक्सपर्ट बच्चों को देख रहे हैं, उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, किस तरह की एक्टिविटी कर रहे हैं तो इसको हम क्या कहते हैं कलेक्टिव ऑब्जर्वेशन अब हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ़ Observation Method की अवलोकन विधि की क्या क्या विशेषताएँ हैं। तो सबसे पहली विशेषता डायरेक्ट एक्सपीरियंस प्रत्यक्ष अनुभव। तो इस विधि की जो सबसे खासियत है कि आपको जो भी चीज़ें पता चल रही हैं, आपको किसी के भरोसे नहीं है, बल्कि आप अपनी आँखों से डायरेक्ट देखकर डायरेक्ट एक्सपीरियंस ले रहे हो। आपको किसी के बच्चे के बारे में जानना है, आप उसको देख रहे हो। चाहे क्लास में बच्चा क्या कर रहा है, क्लास के बाहर क्या कर रहा है, आप अपनी आँखों से उसको देख रहे हो, उसकी एक्टिविटीज़ को देख रहे हो, उसके बिहेवियर को देख रहे हो, उसका रिलेशन बाकी बच्चों के साथ कैसा है, आप उसको देखकर आप क्या कर रहे हो, चीज़ों को एक्सपीरियंस कर रहे हो, उसके बारे में जान रहे हो। फिर डीप एंड पर्पसफुल स्टडी, ठीक है, इस तरह का जो ऑब्जर्वेशन है गहन एवं उद्देश्यपूर्ण। तो देखिए ऑब्जर्वेशन जो भी है वो क्या होता है, हमेशा पर्पसफुल होता है, ठीक है। पर्पसफुल क्यों है? क्योंकि एक social science teacher as a social science teacher आप अपने बच्चों को क्लास में देख रहे हो तो कई बार आप उनके बारे में जानना चाहते हो। मान लो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका सोशल साइंस में इंटरेस्ट नहीं है, तो फिर आप देखो कि भाई इसका इंटरेस्ट नहीं है तो इसका किन चीज़ों में इंटरेस्ट है, तो ऐसे में आप उसको देख सकते हो, उसके बारे में जान सकते हो, ठीक है। तो एक क्या होता है, पर्पसफुल होता है, आप एक पर्पस के लिए इस तरह का ऑब्जर्वेशन करते हो। प्लस डीप, डीप का मतलब है कि पर्पस के साथ आप उसके बारे में गहन विचार करो कि ऐसा क्यों है, ऐसा नहीं है तो ऐसा क्यों नहीं है। अगर बच्चा है लड़ाई झगड़ा कर रहा है मान लो किसी दूसरे बच्चे के साथ, तो क्यों कर रहा है, ठीक है। तो जो भी आप चीजें देख रहे हो उसके पीछे के रीजन के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हो, तो इसलिए हम कह रहे हैं डीप भी होता है और पर्पसफुल भी होता है। फिर साइंटिफिक मेथड, वैज्ञानिक पद्धति की जो ऑब्जर्वेशन है, हमने इसके टाइप्स की बात की, तो ये भी एक वैज्ञानिक पद्धति पे आधारित होता है। यहाँ पे आप बच्चों को देख रहे हो, ठीक है, देख रहे हो, उनके बारे में सोच रहे हो, समझ रहे हो, जो भी इंफॉर्मेशन है कलेक्ट कर रहे हो, आप उसको लिख रहे हो, तो ये भी एक प्रोसेस के साथ किया जा रहा है। तो ये भी किस पे बेस होता है, साइंटिफिक मेथड पे।
रिलायबल मटेरियल, विश्वसनीय सामग्री, विश्वसनीय इसलिए क्योंकि आप यहाँ पे सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं कर रहे, बल्कि आपने जो देख रहे हो अपनी आँखों से, आप उस चीज को देखकर फिर आप उसके बारे में जान रहे हो, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहे हो, तो इसलिए इसको हम कहते हैं रिलायबल मटेरियल है। स्टडी ऑफ ग्रुप बिहेवियर की सामूहिक व्यवहार का अध्ययन, आप अपनी क्लास को देख रहे हो, उनको ऑब्जर्व कर रहे हो, उनका किस तरह का बिहेवियर है, आपको पता चल रहा है कि जो क्लास में बच्चे हैं क्लास में किस तरह का बिहेवियर है, क्लास के बाहर किस तरह का बिहेवियर है। तो स्टडी ऑफ ग्रुप बिहेवियर कि इसमें सामूहिक व्यवहार का अध्ययन, और finding causes and effect relationship कि यहाँ पे कॉजेस एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, कार्य कारण संबंध का पता लगाना। तो अभी कॉजेस एंड इफेक्ट रिलेशनशिप क्या होता है, सपोज करो आप स्कूल में गए, स्कूल में आपने मिड डे मील का देखा कि बच्चों को जो लंच में है मिड डे मील जो स्कीम आई थी उसके तहत बच्चों को खाना दिया जा रहा है। तो अब आपने उस चीज को देखा तो आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चन आए कि ये जो मिड डे मील था ये कब से स्टार्ट हुआ, और मिड डे मील क्या डेली जो है सेम फूड दिया जाता है कि इसमें चेंजेस किए जाते हैं। बच्चों से पूछो कि, कि भाई जो भी खाना मिलता है क्या आपको खाना अच्छा लगता है, क्या खाना टेस्टी होता है। तो क्या है कि मिड डे मील तो है, लेकिन मिड डे मील क्यों दिया जा रहा है, मिड डे मील का पर्पज क्या है, कब से दिया जा रहा है, उससे बच्चे सेटिस्फाइड हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आप कॉजेस एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, कार्य कारण संबंध का भी पता लगा रहे हो। यूज ऑफ ह्यूमन सेंसेस की मानव इंद्रियों का प्रयोग होता है। सेंसेस आप आँखों से देख रहे हो, आप कानों से सुन रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जो ह्यूमन जो सेंसेस है, मानव इंद्रिय है, उनका प्रयोग हो रहा है। थॉटफुल स्टडी, विचारपूर्वक अध्ययन, जो भी देख रहे हो आप उसको विचार करो, उसके बारे में सोच रहे हो, तभी तो आप एक कंक्लूजन तक पहुँचते हो, एक निष्कर्ष तक पहुँचते हो। कलेक्शन ऑफ प्राइमरी मटेरियल, प्राथमिक सामग्री का संकलन। देखिए मटेरियल जो हम कहते हैं ना, सोर्सेज दो तरह के होते हैं, प्राइमरी होता है, सेकेंडरी होता है। प्राइमरी का मतलब है आप डायरेक्ट जो भी चीजें हो रही हैं आप अपनी आँखों से खुद जाकर देख रहे हो, और सेकेंडरी का मतलब है किसी दूसरे के थ्रू। तो ये क्या है, अगर ऑब्जर्वेशन की बात करें तो यहाँ पर क्या है, जो भी आप मटेरियल कलेक्ट कर रहे हो वो आप प्राइमरी मटेरियल है। प्राइमरी का मतलब है आप अपनी खुद से जाकर चीजों को अपनी आँखों से देख रहे हो और डायरेक्ट एक्सपीरियंस के थ्रू आप जो भी इंफॉर्मेशन है कलेक्ट कर रहे हो। तो यहाँ पे कौन सा सोर्स हुआ, प्राइमरी सोर्स हुआ है। इजी स्टडी, सरल अध्ययन की है। सरल इसलिए क्योंकि आप खुद देख रहे हो, आपको किसी दूसरे के भरोसे बैठा नहीं पड़ रहा, जो भी इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल आप अपनी आँखों से देख रहे हो, तो जो भी आप देख रहे हो बिल्कुल आपका अपना एक्सपीरियंस है, आप सही चीजें देख रहे हो। तो यहाँ पर क्या है, इजी सरल, इजी स्टडी क्या है, सरल अध्ययन होता है। इसमें किसी तरह की हम देखें तो बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होता, क्योंकि आप चीजों को देख रहे हो, बच्चा चाहे क्लास में जो भी एक्टिविटी कर रहा है, पढ़ रहा है, क्लास के बाहर किस तरह का कर रहा है, तो इसमें जो स्टडी है किस तरह की है, सरल है।
मोर एक्यूरेसी, अधिक शुद्धता और ऑब्जेक्टिविटी, निष्पक्षता। तो देखिए अधिक शुद्धता, शुद्धता इसलिए क्योंकि आप जो भी मटेरियल है, मान लो आप एक ऑब्जर्वर हो, आप सामने देख रहे हो, ठीक है, सामने देख रहे हो तो यहाँ पे सेम वही चीज है कि आप किसी से नहीं पूछ रहे, ऐसा भी नहीं है कि कोई भी आपको गलत सलत बोल दिया और आपने उसको मान लिया, ठीक है, ऐसा नहीं है। जो भी चल रहा है, जो भी हो रहा है, आप अपनी आँखों से देख रहे हो, तो यहाँ पे क्या है, मोर एक्यूरेसी है, अधिक शुद्धता है और निष्पक्षता भी है, किसी तरह की कोई पक्षपात की संभावना नहीं है, क्योंकि भाई आप रिसर्चर हो, आप ऑब्जर्वेस, ऑब्जर्वर हो, आप ईमानदार हो, तो जाहिर सी बात है जो भी चीज देख रहे हो ईमानदारी के साथ आप चीजों को लिखोगे, समझोगे। लेकिन अगर ऑब्जर्वर ईमानदार नहीं हुआ तो, तो फिर तो एक इसका डिमेरिट हो सकता है। अब हम बात करते हैं इसकी लिमिटेशंस की, कि इसकी क्या सीमाएँ हैं। तो देखिए सबसे पहली बात है defects in the sense organs की, अगर आपको आँखों से सही दिखाई नहीं देता, कानों से सही सुनाई नहीं देता, तो ये प्रॉब्लम हो सकती है कि हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती, तो हमेशा आँखों का देखा भी सच नहीं होता। तो एक पहली चीज। दूसरी, लिमिटेड एरिया, सीमित क्षेत्र होता है, ठीक है। अब हर चीज का आप, आ, हम कहें कि हर चीज के बारे में आप डायरेक्ट जाकर एक्सपीरियंस नहीं कर सकते, ठीक है। आप दिल्ली में रह रहे हो, अगर हम कहें कि भाई कश्मीर में बर्फ पड़ रही है, तुरंत डायरेक्ट जाके आप उसको करो, तो हर जगह, हर टाइम हर जगह पहुँचना पॉसिबल नहीं हो पाता। तो इसीलिए ज़्यादातर क्या होता है कि हम क्लासरूम में, क्लास के बाहर, यही है। आप कहें कि बच्चों को घर पे भी जाके उनको ऑब्जर्व करो तो इतना पता नहीं आपके पास टाइम होगा कि नहीं होगा। तो इसका भी एक एरिया लिमिटेड होता है कि हम बात करें तो क्लासरूम या क्लासरूम के बाहर इस ग्राउंड में जो है यहाँ तक इसका एरिया होता है, ठीक है। तो और तीसरी बात है कि पार्शियलिटी, पक्षपात की संभावना होती है कि कई बार आप ऑब्जर्वर हो, ठीक है, तो कई बार क्लास में आपने अलग-अलग बच्चों को देखा तो कुछ बच्चों की गलतियों को तो आपने नज़रअंदाज कर दिया, कुछ बच्चे जो आपको नहीं अच्छे लगते हैं उनकी गलतियों को आपने मान लिया कि हाँ भाई ये कर रहा है। तो कई बार यहाँ पे जो है पक्षपात की संभावना, पार्शियलिटी की संभावना भी होती है। तो आज के इस वीडियो में हमने बात की Observation Method के बारे में, Observation Method क्या है और इसके थ्रू किस तरह से हम जो इन्फॉर्मेशन है कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।